नाइका, जोमेटो, पॉलिसी बाजार और ऐसे कई सारे आईपीओज में दो चीज़ें कॉमन थी। पहला, इन सारे आईपीओज ने रिटेल इन्वेस्टर्स की वेल्थ को बड़े लेवल पर डिस्ट्रॉय किया, और सेकंड, इवन तो इन सारी कंपनीज की शेयर प्राइस अपनी लिस्टिंग प्राइस से 40 से लेकर 50% तक डाउन है, बट स्टिल इन सारी कंपनीज में इन्वेस्ट करने वाले अर्ली एज इन्वेस्टर्स ने बहुत ही कम टाइम में अपनी इन्वेस्टमेंट पे मल्टीपल टाइम्स के रिटर्न्स कमाए। जहां पर अगर मैं आपको इन्फो एज का एग्जाम्पल दूं, जो कि जोमेटो के अर्ली एज इन्वेस्टर थे, तो उन्होंने जोमेटो के लिस्टिंग के टाइम पे जोमेटो में टोटल 1000 टाइम से भी ज़्यादा के रिटर्न्स कमाए, जिसकी वैल्यू थी अराउंड 15,000 करोड़ की। और आज जब कंपनी इतने ज़्यादा डाउन है तब भी उनकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू मोर देन 500 टाइम्स की है। और इतना ही नहीं, अगर हम लोग इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की बात करें तो एक्ट्रेस कैटरीना कैफ और आलिया भट्ट ने नाइका में इनके आईपीओ से पहले इन्वेस्ट किया था और लिस्टिंग के टाइम पे इन्होंने नाइका से अपनी इन्वेस्टमेंट पे 10 टाइम से भी ज़्यादा के रिटर्न्स कमाए थे। And through this it is clearly visible कि ये हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल अपनी किसी भी इन्वेस्टमेंट पे अपने मैक्सिमम रिटर्न्स उस कंपनी के आईपीओ आने तक ही कमा लेते हैं। और ऐसे में अगर रिलायंस रिटेल और टाटा टेक्नोलॉजी जैसा कोई अच्छा आईपीओ इंडियन मार्केट में आता भी है और we as a retail investor उस आईपीओ के लिए बिड करते हैं, तो गेस व्हाट हैपेंस, एग्जैक्टली हमें वो आईपीओ अलॉट नहीं होता। बट सोच के देखिए कैसा रहेगा कि अगर हम भी इन्हीं कंपनीज में इनकी आईपीओ से पहले ही इन्वेस्ट कर सकें। अब before we can understand on how it's been done and what are the factors जिसके बारे में आपका जानना जरूरी है, सबसे पहले हम यही समझ लेते हैं कि एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए एक ऐसी कंपनी जिसका आईपीओ अभी तक मार्केट में लिस्ट नहीं हुआ है उसमें इन्वेस्ट करना पॉसिबल कैसे है। तो सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है कि स्टॉक मार्केट, जिसको कि हम लोग सेकेंडरी मार्केट बोलते हैं, उसमें किसी भी कंपनी की लिस्टिंग से पहले पहले उस कंपनी का शेयर प्राइमरी मार्केट में ऑलरेडी ट्रेड कर रहा होता है। अब अगर मैं आपको स्टॉक मार्केट और प्राइमरी मार्केट के बीच में मेजर डिफरेंस बताऊं तो सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड करने वाली हर एक कंपनी सेबी के थ्रू रेगुलेटेड होती है। वहीं पर जो कंपनी प्राइमरी मार्केट्स में ट्रेड करती है वो कंपनीज एक्ट के थ्रू रेगुलेटेड होती है। इसका मतलब ये है कि जो भी कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आता है या जो भी न्यूज़ आती है वो सेबी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग कंपनी को डिस्क्लोज करनी होती है पब्लिक के सामने, और इसकी इन्फॉर्मेशन आपको इजीली अवेलेबल होगी ऑन इंटरनेट। वहीं पर प्राइमरी मार्केट में जो कंपनी ट्रेड करती हैं उनकी इन्फॉर्मेशन फाइंड आउट करने के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, उनकी सारी न्यूज़ और सारे जो रिजल्ट्स होते हैं वो ऑन टाइम नहीं आते। सेकंड मेजर डिफरेंस है लिक्विडिटी का। शेयर मार्केट केस में क्योंकि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स बाइंग और सेलिंग करते रहते हैं तो लिक्विडिटी हाई होती है, जिस वजह से अगर आज आपने किसी शेयर को सेल किया तो उसी सेम टाइम पे कई सारे बायर्स अवेलेबल होते हैं उस शेयर को उस प्राइस पे बाय करने के लिए। बट प्राइमरी मार्केट में क्योंकि काफ़ी लिमिटेड लोग ही होते हैं और शेयर्स की बाइंग और सेलिंग इतनी फ्रीक्वेंटली नहीं होती, हो सकता है उस शेयर को सेल करने के लिए आपको हफ्ता भर या 10-15 दिन लग जाए। हमारा जो अगला मेजर डिफरेंस है वो है टैक्सेशन का, जहां पर आपको प्राइमरी मार्केट के केस में टैक्स ज्यादा देना पड़ता है। एंड फोर्थ और सबसे मेजर डिफरेंस यही है कि स्टॉक मार्केट के केस में जो टिकट साइज होता है ऑफ इन्वेस्टिंग वो काफी कम होता है as compare to that of primary market. जहां पर स्टॉक मार्केट के केस में आप पाँच सौ हज़ार रुपये से अपनी इन्वेस्टमेंट को स्टार्ट कर सकते हो, वहीं प्राइमरी मार्केट के केस में अभी तक एक नॉर्मल इंडिविजुअल अगर किसी कंपनी में उसकी आईपीओ से पहले इन्वेस्ट करना चाहता था तो उसमें एटलीस्ट उसको 20 से 25 लाख की इन्वेस्टमेंट लगती थी, बट अब यही इन्वेस्टमेंट गिर के 10,000 पे आ गई है। अब अगर आप प्राइमरी मार्केट में लिस्टेड शेयर्स को देखोगे तो इसमें आपको टू कैटेगरीज ऑफ शेयर्स मिलेंगी। पहले होंगी companies like H D B finance, Reliance retail और टाटा टेक्नोलॉजी जैसी कंपनीज, जो कि ऑलरेडी लिस्टेड काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज की सब्सिडीज होती हैं, जिस वजह से इनके पास एक ऑलरेडी एक बहुत अच्छी ब्रांड वैल्यू होती है, जिससे इनमें रिस्क कम हो जाता है ऑफ इन्वेस्टमेंट। पर दूसरी तरफ आपको ऐसे शेयर्स मिलेंगे जो कि न्यू एज स्टार्टअप्स होते हैं, फॉर एग्जांपल बोट, फार्मेसी और चेन्नई सुपर किंग्स जैसी कंपनी, जो कि अपने आप में एक अच्छा ब्रांड है, बट इनमें आपको जो रिस्क है वो कंपेरेटिवली ज़्यादा मिलेगा और दूसरी कंपनी से कंपैरिजन में। अब सबसे पहले हम लोग प्राइमरी मार्केट में इन्वेस्ट करने से कुछ मेजर एडवांटेजेस को देख लेते हैं। सबसे पहला और सबसे मेजर एडवांटेज यही होता है, जब आप किसी भी कंपनी में एक अर्ली इन्वेस्टर बनते हो तो ऐसे में आपके जो रिटर्न्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होंगे एज कंपेयर टू तब जब उस कंपनी का जो स्टॉक है वो ऑलरेडी मार्केट में लिस्ट हो चुका होगा। और सेकंड मेजर एडवांटेज होगा डाइवर्सिफिकेशन का, जहां पर अगर आपने पोर्टफोलियो का एक सिग्निफिकेंट पोर्शन ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करोगे जो कि लिस्टेड नहीं है तो उसमें आपको ग्रोथ की पॉसिबिलिटी ज़्यादा मिलेगी। और ये आज के टाइम ज़रूरी भी हो गया है बिकॉज जहां पर हर एक रिटेल इन्वेस्टर्स के पास एक सी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, हमें कुछ ना कुछ तो ऐसा अलग करना पड़ेगा जिससे हम लॉन्ग टर्म में एक अबव एवरेज रिटर्न कमा पाए। नाउ आफ्टर एडवांटेजेस ये जान लेते हैं कि इस पर्टिकुलर सेगमेंट में क्या-क्या रिस्क है जिसके बारे में हमारा और आपका जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो सबसे पहला रिस्क जो हमने पहले भी डिस्कस किया था, लैक ऑफ लिक्विडिटी, कि जैसे कि हमने बताया कि इधर आपको रेगुलर बेसिस पे एक या दो शेयर्स बाइंग या सेलिंग नहीं होती। जब भी शेयर्स बाय या सेल होते हैं तो वो एक लॉट में होते हैं, जिस वजह से जो लिक्विडिटी है वो काफ़ी ज़्यादा कम होती है। और क्योंकि इधर एक बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स भी इन्वॉल्व होते हैं तो वो हर एक दिन बाइंग और सेलिंग नहीं करते, जिस वजह से आपको शेयर्स को बाय और सेल करने में कई बार हफ्तों लग जाते हैं। हमारा अगला पॉइंट है हायर कमीशन का, जहाँ पर सेकेंडरी मार्केट के केस में आपको जो कमीशन पे करने होते हैं तो सेबी और अपने ब्रोकरेज को, वो डिलीवरी केस में काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं। वहीं पर प्राइमरी मार्केट के केस में इवन अगर आप स्टॉक से डिलीवरी लेते हो फिर भी आपको जो कमीशन है वो काफ़ी ज़्यादा हाई पे करने पड़ते हैं और इसके कंपेरिजन में जो स्टैम्प ड्यूटी वगैरह है वो भी पे करनी पड़ती है। और अगला पॉइंट है डिस्क्लोजर का, जहां पर प्राइमरी मार्केट के केस में आपको जो स्टॉक्स वगैरह है उन कंपनीज की जो डिटेल्स ऑफ फाइनेंशियल्स है वो इतनी ईजिली अवेलेबल नहीं होती एज कंपेयर टू दैट जो आपको स्टॉक मार्केट में अवेलेबल होती है। हमारा जो अगला मेजर डिफरेंस है वो है टैक्सेशन का, जहां पर आपको प्राइमरी मार्केट के केस में टैक्स ज़्यादा देना पड़ता है, बिकॉज जहां पर अगर आप सेकेंडरी मार्केट में देखोगे यानी स्टॉक मार्केट में, तो उधर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन यानी ऐसा गेन जिस पे आपने एक साल से ज़्यादा होल्ड किया और उस पर आपको एक लाख से ज़्यादा प्रॉफिट हुआ तो उस प्रॉफिट के ऊपर आपको दस परसेंट का टैक्स देना है, और वहीं शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में आपको फिफ्टीन परसेंट का टैक्स देना होता है। पर अगर आप यही प्राइमरी मार्केट का केस देखोगे तो उस केस में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की जो ड्यूरेशन है वो एक साल ना होकर दो साल होती है और उस पर भी आपको बीस परसेंट का टैक्स देना होता है जिसमें आपको इंडेक्सेशन के बेनिफिट मिलते हैं। और अगर आप शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन देखोगे तो उस केस में आपको आपकी इनकम टैक्स के स्लैब के अकॉर्डिंग ही टैक्स देना होता है। Now if you think that आप उन इन्वेस्टर्स में से हो जो कि अपनी पोर्टफोलियो के एक पोर्शन पे हायर कमीशन पे करके और हायर रिस्क लेके एक हायर रिटर्न्स के लिए जाना चाहते हो, तो उसके लिए मैं आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे लेके चलता हूँ जो आपको प्राइमरी मार्केट में लिस्टेड शेयर्स में इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी देता है। इस प्लेटफॉर्म का नाम है लीड ऑफ एंड ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये बोलने के मुझे कोई भी पैसे नहीं मिले। मैं इस प्लेटफॉर्म का यूज़ करके खुद पिछले एक साल से इस पर इन्वेस्ट कर रहा हूँ। अब अगर मैं आपको इस प्लेटफॉर्म पर लेके चलूँ तो इधर आपको यहाँ पर लॉगिन करना होता है। लेट मी टेल यू, अगर आपके पास इसकी आईडी नहीं है तो आप इसके लिस्टेड शेयर्स हैं उनको नहीं देख पाओगे। तो उसके लिए मैं आपको एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इसके थ्रू आप इजीली आईडी क्रिएट करके इस पर लिस्टेड शेयर्स को देख पाओगे। तो एज यू कैन सी हमारे डिस्कवर सेक्शन में स्पॉटलाइट में जितने भी शेयर्स अवेलेबल हैं और ट्रेड कर रहे हैं टू बाय वो सारे दिख रहे हैं, जिसमें कि चेन्नई सुपर किंग्स, मोतीलाल ओसवाल बोट और रिसेंटली जिनका आईपीओ आने वाला है रिलायंस रिटेल और टाटा टेक्नोलॉजी जैसी कंपनीज, उनके भी शेयर्स आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। अब इस केस में अगर आप टाटा टेक्नोलॉजीज को खोल के देखोगे तो ऐसे में आपको टाटा टेक्नोलॉजी केस में फेस वैल्यू दिखेगी दो रुपये की और इनके पर प्राइस की जो वैल्यू है वो है eight hundred and forty nine rupees की। और ये दोनों ही आपको जो आप शेयर्स बाय करोगे वो एन एस डी एल या सी डी एस एल में स्टोर होंगे। अब ऐसे में आप इनके रिसर्च रिपोर्ट पर जाके एक ओवरव्यू ले सकते हो कंपनी का। उसके बाद फाइनेंशियल्स पे जाके आप इनकी एनुअल रिपोर्ट चेक कर सकते हो फाइनेंशियल ईयर 22, 21 और उससे पीछे की भी, और जो लेटेस्ट फाइनेंशियल रिपोर्ट होगी ईयरली वो भी इस पर अपडेट हो जाएगी। न्यूज़ के सेक्शन में आपको इस स्टॉक के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स होंगे और जो भी न्यूज़ होंगी जो कि स्टॉक के प्राइस को हिट करेंगी वो मिल जाएंगी। अब इस केस में आपको जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आपको इंडिविजुअल शेयर्स बाय करने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है, यहाँ पर आप शेयर्स लॉट में बाय करते हो। तो यहाँ पर आप नंबर ऑफ शेयर्स एक बार में ट्वेल्व बाय कर सकते हो जिनका प्राइस ही ten thousand one hundred and eighty eight rupees होगा और इसके ऊपर आपको ट्रांजैक्शन फीस देनी पड़ेगी दो परसेंट की plus zero point zero five one five percent की आपको स्टैम्प ड्यूटी देनी पड़ेगी। इस पर अगर आप एड फंड करते हो तो यहाँ पर आप एड फंड करके ईजिली इन शेयर्स को बाय कर सकते हो और आपके बाय करने के बाद इन स्टॉक आपकी सी डी एस एल की डिपॉजिट में भी सेव हो जाएंगे और आपके पास सी डी एस एल से भी एक मेल आ जाएगा। तो अगर मैं आपको बताऊं जो ऑलरेडी मैंने स्टॉक्स बाय कर रखे हैं, तो अगर आप मेरे ऑर्डर सेक्शन पे जाओगे तो as you can clearly see कि मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, अ, फोर्थ मंथ में रिलायंस रिटेल प्लस बोट के शेयर्स ऑलरेडी बाय कर रखे हैं जिनकी वैल्यू अभी अपने ऑल टाइम हाई से लगभग बीस से पच्चीस परसेंट डाउन है। अब यहाँ पर एक क्विक डिस्क्लेमर, ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, ये केवल मेरा ओपिनियन है और प्लीज़ आप कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कशन कर लीजिएगा, बिकॉज इधर इन्वेस्ट करना आपको काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो सकता है as compare to that of stock market. And इसके अलावा अगर जैसे मैंने आपको बताया कि टाटा टेक्नोलॉजीज का शेयर आगे आगे लिस्ट होने वाला है इंडियन मार्केट्स में, तो अगर आप इस कंपनी के बारे में जानना चाहते हो, इसके आईपीओ के बारे में जानना चाहते हो, तो उसके लिए आप स्क्रीन पर दी वीडियो को क्लिक कर सकते हो। So thank you for watching this video. Please video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।